आईपेल 2024 में बचे हैं मात्र बाइस दिन अब तक कौन-कौन हो चुका है बाहर चलिए देख लेते हैं फाइनल लिस्ट नमश्का दोस्तों मैं यश्टिवारी आप देखना है क्रेकट फड़ाफट का 1188 वा एपिसोड आज एक माच की तारीक है और रोज की तरह आज भी सामी और ट्रेडिंग और एटेंशन हो आईपेल से जुड़ी हुई तमाम रिपोर्ट खबरे न्यूस फैक्स अबडेट्स स्टोरीज हर रोज सबसे पहले हम आपकी स्क्रीन पर परोस्ते हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फड़ा बट कीजिए दोस्तों सब्स हäter कौब मेरे को फरक पढ़ता है दरसal दोस्तों जब से हार्दिक पंडिया बंबई के कप्तान बनाए गये हैं तब से ही मुंबई इंडियांस के फैंस कुछ नहीं है और लगातार हार्दिक पंडिया के खिलाफ M.I.E. के जो फैंसे वो सोशल मेडिया पर लिख रहे हैं अब इस बारे में जब इन से कुछ पूछा गया तो इन्हों ने कह दिया कि भईया मैं तो ना किसी का कमेंट करता हूँ लोगों की बात से मुझे फरक भी मत नहीं पड़ता मतलब वो लोग जिसके कारण हार्दिक पंडिया आज अगर फैंस में लोग फैंस ना जाएं देखने ना जाएं टीवी पर ना देखें तो क्रिकेट कुछ नहीं है दूसरे खेल भी है हिंदुस्तान में जिनको लोग नही कोई पैसा नहीं है अज आज पंडिया जो कुछ भी हो फैंस के कारण है लेकिन उन फैंस को लिए ना वह कभी देखता ना उनके कमेंट पड़ता ना उसको कोई फरक पड़ता तो अब आप खुदी भाई बात कर लो में को तो अब क्या बोलूं क्या भाई में तो आगे कराने के लिए समय लंडन गये हुए आपको बता दू कि लखनाओ सुपर जाइंट्स ने पिछले बार भी केल राहुल की अपसेंस में रुनाल पंडिया को कप्तानी दी दी लेकिन इस बार लखनाओ ने अल्रेड़ी प्लैनिंग कर लिए अगर किसी भी कारण से केल राहु अपसेंट रहते हैं आईपल दोहजार चौविस में उपलब नहीं रह पाते इस समय इंजर्ड है लंडन गये हुए है अपनी कौटर से विंजरी का इलाज कराने के लिए तो उनके स्थान पर निकोलस पूरण कप्तानी करेंगे निकोलस पूरण को वाइस कैप्तन बना दि देते हैं तो जैसा कि मैंने विडियो की शुरबात में कहा था अब तक कौन-कौन बाहर हुआ है उनकी लिस्ट में आपको बता देता हूं मातर बाइस दिन बचेंगे तो गुजराट टाइटन्स के मोहमज शमी बाहर हो चुके हैं फाइनली ऑफिशली यह कंफर्म हो चुक कब दोनों से ही अपनी एंकल सरजरी के बाद अब मोहमज शमी रिटन कर पाएंगे इससे पहले उनकी वापसी नहीं हो पाएगी मतलब जो बॉडर गावस का ट्रॉफी होने वाली है भारत और और ऑस्ट्रेलिया के वीच उसमें अब हमें मोहमज शमी के एंट्री होती पाला तेज गेंबाज है और इस समय लगबाग हिंदुस्तान के सारे बड़े तेज गेंबाज अलग अलग टीमों का हिस्सा है तो इनका रिप्लेस्मेंट डूंड पाला बड़ा मुश्किल है और अल्रेडी गुजरात को काफी बड़ा जटका लगा है डेंट लगा है क्य बड़ी खबर की बात करते हैं तो दूसरा बड़ा नाम इस लिस्ट में आपको बता दूं मार्क वुड का है मैं आपको अरड़ी पता है बता चुका हूं मार्क वुड ओफीशली बाहर हो गये हैं इंडियन प्रीमियल लीग से इंजिरी का बहाना बनाकर मैं बहाना इंगलेंड के कई देश के इनबास आइपको अडिन बन पा रहा है और उन में से एक नाम मार्क वुड का भी है मार्क वुड की रिपलेसमेंट के रूप में लखनवालों ने शमार जोसफ को बुला लिया है और ओफीशली यह डील हो चुकी है लेकिन जो सबसे बड़ा सव को पहले से ही पता है कि वो इंग्लिश क्रिकेट बोर्ट नहीं जिस तरह कि सिली सिली बयान दे देकर अपने खिलाडियों को बाहर किया है 24 के आई पेल से इस पर रोक लगनी चीए आगे वर्दे दोस्तों पाच्वेडी रिपोर्ट की बात कर लेते तो यह टॉम कर्रन रॉल इनकी भी सरजरी होने वाली है तो IPL का हिस्सा वो नहीं होंगे RCB के लिए यह बड़ा डेंट है बड़ा डेंट रॉयल चेलेंजर्जर्स बेंगलॉर के लिए यह इसलिए है क्योंकि रॉयल चेलेंजर्स बेंगलॉर के पास तेजगेंबास के रूप में इस्पेशली विकल्प है वह अलजारी जोसफ का है और अगर जोसफ फ्लॉप होते है देन इनके जो दूसरे विकल्प थे वो टॉम कर रहें ही थे लॉकी फर्गुशन ही थे अब टॉम कर रहें तो चले गए हैं अब इनकी रिप्लेश्मेंट कौन होगा यह तो हमें समय बताएगा क्या हेजलवुड आने वाले हैं बताओ आप कॉमेंट बॉक्स में आगे बढ़ते हैं दोस्तों छटवी बड़ी रिपोर्ट की यहां से बात कर लेते हैं तो चौहता बड़ा नाम जो कि आईपल दौजारी से बाहर हो गया है वो आर्सीब के ही हैं नाम उनका रीस टॉपली सेम होने भी इंज्री का बाहना तब बनाया जब यह इंटरनेशनल लीग टी-ट्वेंटी में क्रिकेट खेल रहे थे मतलब क्रिकेट आप शाम को खेल रहा है और सुपह बोल रहा हूं मैं आईपल में बाहर हूं बिकॉस ऑफ इंग्लिश क्रिकेट वोर्ट ने यह एक तरह से म कभी भी बहतर नहीं रहा है तो कुल में लाकर एक बात की दो बात और दो बात की सोब आती है कि आर्सीप बड़ी टेंशन में आगे बढ़ते हैं दोस्तर साथ भी बड़ी ख़बर की बात करते तो पाचवा बड़ा नाम जो कि हुआ है बाहर है मुस्तफविद्धुरहमान से बाहर हो गए है एड इंजरी के चलते बिग बाफ कीजिए बीपियल जो होता है बांगादेश प्रीमेर लीग होती है बीपियल उसमें इनको हैड इंजरी हुई थी और यह बाउंडरी पर थे इनको सिर में चोट लगी थी और उसके बास से यह बाहर है और रिपोर्टेडल इस साल इनको ला सकती थी क्योंकि दोनी को हमने कप्तानी में अच्छा करते हुए और खिलाडियों के साथ नियाय करते हुए देखा है इससे पहले 2015-16 के दौर में मुसर्फ विजर रह्मान खूप चले थे और उसके बाद गाया वो गय थे आईपियल में लेकिन जो सही समय पर बॉलिंग कराना सही समय गेंद देना और खिलाडी का सही इस्तमाल करना वो चैने की टीम जानती है और मुसर्फ विजर रहमान काफी हैंडी साबित हो सकते थे चैने को विदेशी तेज गेंबाजी में थोड़ी सी लैकिंग है भी और यह पांच नाम थे दोस्तों और स जो भी रिप्लेश्मेंट आएगी वह हम टेलीग्राम पर यूटूब से भी पहले डाल देंगे क्योंकि आइपल 24 का 24 घंटे का कवरेश चल रहा है हमाई टेलीग्राम पेच पर लिंक इंडिस्क्रिप्शन वॉक्स में पैसा डाला लोग फ्री में परिवार का इसा बन चुका है यह मर्जर ऑफिशली अनौंस कर दिया गया है नीता अम्बानी को इस पूरे ग्रूप का हैड बना दिया गया है बदब कुल में लाकर फिर वही बात है पूरी कहानी की समरी यह है कि अब चाहे टीवी पर आये चाहे पून पर आए आई पील आएगा अम्बानी ज दिजनी हो गया है जीओ वालों का तो टीवी के राइट भी जियो के पास है एक प्रकार ज ही है मतलब यह जो टोटल कंपनी का वैलूएशन हो गया है रिलाइंस प्लस डिजनी का यह जो टोटल टीवी पर स्पोर्ट्स ब्रोड कास्टिंग का जो इनका जो वैलूएशन है वो सतर हजार करोड का हो चुका है पाकिस्तान की जीडीपी से भी जाता है आके बढ़ते हैं दोस्तो नौ भी बड़ी रिपोर्ट की यहां से बात कर लेते हैं तो यह खबर दोस्तों जीओ के हवाले से आ रही है अब जीओ ने एक और क्लेम कर दिया है अब खेर क्लेम ही करेगा जीओ क्योंकि जीओ अकेला बचा है जो की समय टीवी पर प्रोड कास्टिंग कर रहा है स्पोर्ट की क्रिकेट की इन इंडिया चाहिए वो फोन टीवी हो हर जगा जीओ ही है अब जो जीओ की मॉनोफली हो गई है जीओ ने क्लेम किया है कि वो इस बार लगबग पांच हजार एडवर्टाइजर्स के साथ पिछले साल की तुल्णा में इस बार पांच गुना ज् आइपल के कारण प्लेएड ने कई बार जो है इंजरी फेक्ड की है इन रंजी क्रिकेट प्लेयर रंजी से दूर रहते हैं चोट का बहाना बनाकर मनुस्तिवारी ने खुलासा किया मनुस्तिवारी पूर्व खेलाड़ी है और ये बंगाल से खेलते हैं और भी बड़ा नाम रहा है केक्यार की टीम का भी सता इन इंडियन प्रीमियल लिग कह रहे हैं कि फील्ड पर रंजी के दौरान भी आईपील की ही बाते होती थी और रंजी खेल नहीं खेलाड़ी इसलिए आदे थे कि आईपल में सेलेक्शन हो जाए और कई प्लेयर्स फेट मैंने इसलिए करते थे इन्हों ने इसारा किया श्राओर ऑपनिया के साथ बड़ो दा प्रैक्टिस और ट्रेनिंग कर रहे थे और मैं तो यह भी भूलूंगा कि हार्दिक पन्दिया ने भी फेक की है देखो उसके मुझे हर्दिक पंडिया के पास हें कॉंटेंट हार्दि पंडिया कि आप नहीं बोल पाओंगे क्योंकि हार्दिक पंडिया कह देगा में इंजड था लेकिन वो आर्दिक पंडिया जो की इधर सिरीज चल रही है उदर डीवाइपाटि टीट्वेंड कप खेल रहा है इधर तेस्सिरी चल रही है उदर वह राजकोट के स्टेडियम थो रहा रहा है कि क्या क्या यह यह जो वुरा राइग बहुत कुपार्ट Imagen के लिए अच्छा है क्योंकि देखो अब जो N' anda बिघ सूपर्स्टार होंगे हिंडुस्तान की क्रिकट के Virtual parent वो तो आपना समय द्रॉए को दिया लेकिन अगर hit करका bell icon